हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप सभी का अपने चैनल the exam tak पे। फ्रेंड, आज के इस वीडियो में हम लोग बिहार SSC इंटर लेवल की जो भर्तियां आई उसके लिए हम लोग जीके जीएस को आज के इस वीडियो में कवर करने वाले हैं। इसमें जो है समान अध्ययन जो कि Practice Set नंबर 11 को हम लोग आज के इस वीडियो में कवर करेंगे। इसमें जो है स्पीडी पब्लिकेशन के समान अध्ययन आए हैं जो कि पैंसठ सौ प्लस वस्तुनिष्ठ प्रश्न के साथ आए हैं और इसके सेट नंबर जो हम लोग 11 को आज की इस वीडियो में कवर कर रहे हैं। इसमें जो है हम लोग सेट के माध्यम से, सेट वाइज सेट के माध्यम से हम मुख्य आकर्षण बिंदु को, जो कि भारत के पड़ोसी देश, भारत में विश्व के इतिहास और साइंस, विज्ञान, अर्थशास्त्र, ये सारे सब्जेक्ट को जो है हम लोग सेट बाय सेट के माध्यम से कवर करने वाले हैं और इसमें सारे प्रश्न हम लोग ऑब्जेक्टिव के माध्यम से कवर करने वाले हैं। अगर आप लोग बिहार एसएससी की तैयारी कर रहे हैं तो आप लोग मेरे चैनल से जुड़ जाएँ, चैनल को सब्सक्राइब कर लेंगे, साथ ही बेल आइकन को भी प्रेस कर लीजिएगा ताकि इस पर जितने भी बिहार एसएससी से रिलेटेड वीडियो आए उसका नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुंचे। तो चलिए फ्रेंड, आज के इस वीडियो में हम लोग Practice Set नंबर 11 को कवर करते हैं। तो चलिए फ्रेंड, वीडियो को स्टार्ट करते हैं। पहला प्रश्न है कि विश्व बैंक का मुख्यालय कहाँ स्थित है। विश्व बैंक के मुख्यालय की बात करें तो यह जो है वाशिंगटन डीसी में स्थित है। वाशिंगटन डीसी जो कि ऑप्शन नंबर डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। और वाशिंगटन डीसी की बात करें तो वाशिंगटन डीसी जो है ये अमेरिका में स्थित है। अगला प्रश्न है कि अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष यानी आईएमएफ का जो है मुख्यालय कहाँ स्थित है। अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष के मुख्यालय की बात करें तो यह जो है ये भी वाशिंगटन डीसी में स्थित है। तो वाशिंगटन डीसी ऑप्शन है इसका भी राइट आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न है कि एशिया विकास बैंक का मुख्यालय कहाँ स्थित है। एशिया विकास बैंक की बात करें तो इसका मुख्यालय जो है ये मनीला फिलीपींस में स्थित है। तो मनीला इसका राइट आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न है अंतर्राष्ट्रीय श्रम संगठन की स्थापना किस वर्ष की गई थी। अंतर्राष्ट्रीय श्रम संगठन की स्थापना जो है ये 1919 में की गई थी। अगला प्रश्न है अंतर्राष्ट्रीय श्रम संगठन का मुख्यालय कहाँ है। अंतर्राष्ट्रीय श्रम संगठन का मुख्यालय ये जिनेवा में स्थित है। रेड क्रॉस का मुख्यालय कहाँ स्थित है। रेड क्रॉस की बात करें तो रेड क्रॉस का मुख्यालय जो है ये भी जिनेवा में स्थित है। रेड क्रॉस की स्थापना किस वर्ष की गई थी। रेड क्रॉस की स्थापना और जो कि वर्ष अठारह में की गई थी। रेड क्रॉस की स्थापना अठारह इंटरपोल का मुख्यालय कहाँ स्थित है। इंटरपोल की बात करें तो इंटरपोल का मुख्यालय जो है ये लियोन जो कि फ्रांस में पड़ता है, लियोन में जो है इंटरपोल का मुख्यालय स्थित है। अगला प्रश्न है उदार ऋण खिला खिलाड़ी किसे कहा जाता है। उदार ऋण खिलाड़ी की बात करें तो यह जो है soft loan window, soft loan window जो है ये आईडीए को कहा जाता है। आईडीए ऑप्शन डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न है अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष यानी आईएमएफ की स्थापना किस वर्ष की गई थी। इसका मुख्यालय जो है वाशिंगटन डीसी में है। और आईएमएफ की स्थापना की बात करें तो इसकी स्थापना जो है 1945 में की गई थी।
राष्ट्रमंडल की स्थापना किस वर्ष की गई? राष्ट्रमंडल की बात करें तो राष्ट्रमंडल की स्थापना जो है ये 1926 ईस्वी में की गई थी। अगला प्रश्न है कि राष्ट्रमंडल का मुख्यालय कहाँ स्थित है? राष्ट्रमंडल की बात करें तो राष्ट्रमंडल का मुख्यालय जो है ये लंदन में स्थित है। भारत किस वर्ष राष्ट्रमंडल का सदस्य बना? भारत की बात करें तो भारत जो है उन्नीस सौ उनचास में राष्ट्रमंडल का सदस्य बना था। नाटो की स्थापना किस वर्ष की गई? नाटो की बात करें तो नाटो की स्थापना जो है ये वर्ष उन्नीस सौ उनचास ईस्वी में की गई थी। नाटो का मुख्यालय किस देश में स्थित है? नाटो के मुख्यालय की बात करें तो यह जो है बेल्जियम में स्थित है। नाटो का मुख्यालय बेल्जियम। अगला प्रश्न है कि डब्ल्यू एच ओ यानी विश्व स्वास्थ्य संगठन का मुख्यालय कहाँ स्थित है? विश्व स्वास्थ्य संगठन की बात करें जिनेवा में स्थित है। डब्ल्यू एच ओ के मुख्यालय जो कि जिनेवा में स्थित है। सार्क की स्थापना किस वर्ष की गई? सार्क की बात करें तो सार्क की स्थापना जो है ये उन्नीस सौ पचासी में की गई थी। सार्क का मुख्यालय कहाँ स्थित है? सार्क के सार्क के मुख्यालय की बात करें तो यह जो है काठमांडू जो कि नेपाल की राजधानी है, यहाँ जो है सार्क का मुख्यालय स्थित है। आसियान का मुख्यालय कहाँ है? आसियान की बात करें तो आसियान का मुख्यालय जो है ये जकार्ता में स्थित है। रेड क्रॉस की स्थापना किसे माना जाता है? सॉरी, रेड क्रॉस के संस्थापक किसे माना जाता है? रेड क्रॉस के संस्थापक की बात करें तो हेनरी ड्यूरांट को जो है रेड क्रॉस का संस्थापक माना जाता है। रेड क्रॉस का मुख्यालय कहाँ स्थित है? रेड क्रॉस के मुख्यालय की बात करें तो रेड क्रॉस का मुख्यालय जो है ये जिनेवा जो कि स्विट्जरलैंड में पड़ता है, जिनेवा में जो है रेड क्रॉस का मुख्यालय स्थित है। अगला प्रश्न है कि अभी तक रेड क्रॉस को कितनी बार नोबेल शांति पुरस्कार मिल चुका है? रेड क्रॉस की बात करें तो रेड क्रॉस को जो है अब तक के तीन बार शांति का नोबेल पुरस्कार, सॉरी नोबेल, हाँ शांति का नोबेल पुरस्कार मिल चुका है। रेड क्रॉस के दिवस जो है किस तिथि को मनाया जाता है? रेड क्रॉस दिवस जो कि प्रत्येक वर्ष आठ मई को मनाया जाता है। आठ मई को प्रत्येक वर्ष रेड क्रॉस दिवस मनाया जाता है। एमनेस्टी इंटरनेशनल की स्थापना कब हुई? एमनेस्टी इंटरनेशनल की बात करें तो इसकी स्थापना जो है उन्नीस सौ इकसठ में की गई थी। एमनेस्टी इंटरनेशनल को किस वर्ष नोबेल पुरस्कार जो कि शांति में पुरस्कार प्रदान किया गया? शांति का नोबेल पुरस्कार एमनेस्टी इंटरनेशनल को जो है ये वर्ष उन्नीस सौ सतहत्तर में प्रदान किया गया था। उन्नीस सौ सतहत्तर इसका राइट आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न है कि एमनेस्टी इंटरनेशनल का मुख्यालय क्या है? एमटी एमनेस्टी इंटरनेशनल का मुख्यालय की बात करें, इसका मुख्यालय जो है और ये मानवाधिकार की सुरक्षा करना जो है इसका मुख्यालय है, मुख्य कार्य है।
अगला प्रश्न है कि एमनेस्टी इंटरनेशनल का मुख्य कार्य क्या है? एमनेस्टी इंटरनेशनल का मुख्य कार्य जो है मानवाधिकार की सुरक्षा करना। ऑप्शन बी इसका राइट आंसर हो जाएगा, मानवाधिकार की सुरक्षा करना। फ्रेंड, अगर आपको वीडियो अच्छी लग रही है तो आप लोग जो है वीडियो को लाइक कर देंगे और चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किए तो चैनल को भी सब्सक्राइब कर देंगे। अगला प्रश्न है कि इंटरपोल क्या है? इंटरपोल की बात करें तो यह जो है अंतर्राष्ट्रीय आपराधिक पुलिस संगठन है। इंटरपोल अंतर्राष्ट्रीय आपराधिक संगठन पुलिस पुलिस है। अगला प्रश्न है कि डब्ल्यू एच ओ की स्थापना, सॉरी डब्ल्यू एच ओ की अध्यक्ष बनने वाली प्रथम महिला कौन थी? डब्ल्यू एच ओ के अध्यक्ष बनने वाली पहली महिला की बात करें तो इसकी पहली महिला जो थी ये राजकुमारी अमृता कौर थी। तो राजकुमारी अमृता कौर ऑप्शन ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न है कि गुट निरपेक्ष आंदोलन की स्थापना कहाँ की गई? गुट निरपेक्ष आंदोलन की स्थापना की बात करें तो इसकी स्थापना जो है गुट निरपेक्ष आंदोलन की स्थापना ये जो है बेलग्रेड में किया गया था। तो बेलग्रेड ऑप्शन बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। ब्रिक्स में कुल कितने देश सम्मिलित है? ब्रिक्स की बात करें तो ब्रिक्स में जो टोटल देशों की संख्या है ये पाँच है। अगला प्रश्न है डब्ल्यू टी ओ की स्थापना किस वर्ष किया गया? डब्ल्यू टी ओ की स्थापना की बात करें तो इसकी स्थापना जो है ये वर्ष उन्नीस सौ पंचानवे में किया गया। और डब्ल्यू टी ओ की फुल फॉर्म की बात करें तो इसका फुल फॉर्म जो होता है विश्व व्यापार संगठन। अगला प्रश्न है कि अंतर्राष्ट्रीय व्यापार की प्रहरी किसे कहा जाता है? अंतर्राष्ट्रीय व्यापार की प्रहरी जो है ये डब्ल्यू टी ओ को कहा जाता है और इसकी स्थापना जो है उन्नीस सौ पंचानवे में किया गया था। यूनेस्को की स्थापना किस वर्ष की गई? यूनेस्को की बात करें तो यूनेस्को की जो स्थापना है इसकी स्थापना वर्ष उन्नीस सौ छियालीस ईस्वी में की गई थी। नाम का प्रथम बैठक कहाँ हुआ था? एन ए एम का प्रथम बैठक की बात करें तो इसका प्रथम बैठक जो है ये बेलग्रेड में हुआ था। अगला प्रश्न है वर्तमान में सार्क देशों की संगठन सदस्यों की संख्या कितनी है? वर्तमान में सार्क देशों में सार्क देशों के संगठन में टोटल देशों की संख्या जो कि आठ है। सार्क में कितने देश हैं? तो टोटल आठ देश हैं। अपेक का मुख्यालय कहाँ स्थित है? अपेक की बात करें तो अपेक का मुख्यालय जो है यहाँ अपेक का मुख्यालय बात कर अपेक का मुख्यालय ये जो है सिंगापुर में स्थित है। अगला प्रश्न है ब्रिक्स की स्थापना किस वर्ष किया गया? ब्रिक्स की बात करें तो ब्रिक्स की स्थापना जो है ब्रिक्स की स्थापना 2009 में किया गया था। अगला प्रश्न है एमनेस्टी इंटरनेशनल का मुख्यालय कहाँ स्थित है? एमनेस्टी इंटरनेशनल का मुख्यालय जो है ये लंदन में स्थित है, लंदन जो कि इंग्लैंड में स्थित है। एशियाई विकास बैंक का मुख्यालय मनीला किस देश में स्थित है? एशियाई विकास बैंक का मुख्यालय जो है ये मनीला में स्थित है और मनीला की बात करें तो यह जो है फिलीपींस में स्थित है। अगला प्रश्न है सार्क का आठवां सदस्य देश कौन बना है? सार्क के आठवें सदस्य देश जो कि अफगानिस्तान बना है, अफगानिस्तान इसका राइट आंसर हो जाएगा। और सार्क में टोटल देश की संख्या कितनी है? तो आठ है। कौन सा यूरोपीय संघ का सदस्य नहीं रहा? यूरोपीय संघ का सदस्य नहीं रहा ये जो है ब्रिटेन, ब्रिटेन जो है अब यूरोपीय संघ का सदस्य नहीं रहा।
अगला प्रश्न है कि सर्वप्रथम 11 देशों में यूरो को अपनी आधिकारिक मुद्रा के रूप में किस वर्ष बनाया? यूरो की बात करें तो 11 देशों में जो है यूरो को आधिकारिक मुद्रा बनाया गया और यह जो है वर्ष 1999 में बनाया गया। तो ऑप्शन है इसका राइट आंसर हो जाएगा। और ये भी क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि वर्तमान में यूरो जो है कितनी देश की मुद्रा है, तो टोटल जो है वर्तमान में यूरो जो है टोटल 20 देशों की मुद्रा है, तो 20 ये भी याद रखिएगा। अगला प्रश्न है, हड़प्पा सभ्यता की सबसे पूर्वी स्थल कौन है? हड़प्पा सभ्यता की सबसे पूर्वी स्थल जो कि आलमगीरपुर है, आलमगीरपुर जो कि यूपी में पड़ता है। अगला प्रश्न है, आग का आविष्कार किस काल में हुआ? आग की बात करें तो आग का आविष्कार जो है ये पूरा पाषाण काल में हुआ था, तो पूरा पाषाण काल ऑप्शन सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। अगला है कि 1921 में हड़प्पा की खोज किसने की थी? 1921 में हड़प्पा की खोज की गई थी और ये जो है दयाराम साहनी के द्वारा किया गया था। हड़प्पा की खोज जो कि दयाराम साहनी के द्वारा किया गया था और इसकी खोज जो है 1921 में किया गया था। इतिहास का पिता किसे कहा जाता है? इतिहास के पिता की बात करें तो इतिहास का पिता जो है ये हेरोडोटस को कहा जाता है। हेरोडोटस ऑप्शन सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न है कि मानव ने सर्वप्रथम किस धातु का उपयोग किया? मानव के द्वारा जो है सर्वप्रथम तांबा धातु का उपयोग किया गया था। अगला प्रश्न है कि शपथ पथ शतपथ ब्राह्मण ग्रंथ की इसका संबंध जो है किस वेद से? शतपथ ब्राह्मण ग्रंथ के संबंध की बात करें तो इसका संबंध जो है ये यजुर्वेद से है। यजुर्वेद ऑप्शन है इसका राइट आंसर हो जाएगा। और टोटल जो है चार वेद हैं। गद एवं पद वाला वेद कौन सा है? गद एवं पद वाला वेद की बात करें तो यजुर्वेद जो है ये गद एवं पद वाला वेद है। घोड़े के जीवाश्म यानी हड्डी कहाँ से मिले हैं? घोड़े के जीवाश्म हड्डी की बात करें यह जो है सुरकोटदा से मिले हैं। सुतकोटदा ऑप्शन बीस का राइट आंसर हो जाएगा। गौतम बुद्ध का जन्म कहाँ हुआ था? गौतम बुद्ध के जन्म की बात करें तो गौतम बुद्ध का जन्म जो है ये लुम्बिनी में हुआ था। लुम्बिनी ऑप्शन सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न है कि भीमबेटका किसके लिए प्रसिद्ध है? भीमबेटका की बात करें तो भीमबेटका जो है ये गुफा शैल चित्र के लिए प्रसिद्ध है। गुफा शैल चित्र ऑप्शन है इसका राइट आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न है मोहनजोदड़ो की अर्थ क्या है? मोहनजोदड़ो के अर्थ की बात करें तो इसका अर्थ जो है ये मृतकों का टीला है। मोहनजोदड़ो का अर्थ मृतकों का टीला। सबसे प्राचीनतम अभिलेख कहाँ से प्राप्त हुए हैं? सबसे प्राचीनतम अभिलेख जो कि बोगाज कोई से प्राप्त किए गए हैं। बोगाज कोई ऑप्शन डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न है हड़प्पा में मिट्टी के बर्तन पर प्रयुक्त रंग थे। हड़प्पा में मिट्टी के बर्तन पर प्रयुक्त होने वाले रंग जो कि रेड थे यानी लाल थे।
मानव ने सर्वप्रथम किसे पालतू बनाया? मानव के द्वारा जो है सबसे पहले पालतू पालतू जो है सबसे पहले कुत्ता को बनाया गया था। मानव के द्वारा सबसे पहले पालतू जानवर जो कि कुत्ता को बनाया गया था। सिंधु सभ्यता किस काल की थी? सिंधु सभ्यता की बात करें तो सिंधु सभ्यता जो है ये आदि ऐतिहासिक काल की थी। तो आदि ऐतिहासिक काल ऑप्शन सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। यज्ञ से संबंधित विधि विधान का वर्णन है। यज्ञ से संबंधित विधि विधान का वर्णन जो है ये यजुर्वेद में है। यजुर्वेद ऑप्शन बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न है कि कांस्य के बने नर्तकी किस स्थान से मिली है? कांस्य के बने नर्तकी की बात करें तो कांस्य के बने नर्तकी जो है ये मोहनजोदड़ो से मिले हैं। मोहनजोदड़ो ऑप्शन डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न है कि पुराणों की कुल संख्या कितनी है? पुराणों की कुल संख्या की बात करें तो पुराणों की कुल संख्या जो है टोटल पुराणों की संख्या अठारह है। अगला प्रश्न है कि मौर्य वंश की जानकारी मिलती है। मौर्य वंश के जानकारी की बात करें तो मौर्य वंश की जानकारी जो है ये विष्णु पुराण से मिलते हैं। विष्णु पुराण ऑप्शन है इसका राइट आंसर हो जाएगा। लोथल किस नदी के किनारे स्थित है? लोथल की बात करें तो लोथल जो है ये भोगवा नदी के किनारे स्थित है। गायत्री मंत्र की रचनाकार कौन है? गायत्री मंत्र के रचनाकार की बात करें तो गायत्री मंत्र के रचनाकार जो हैं ये विश्वामित्र हैं। विश्वामित्र ऑप्शन सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से सबसे प्राचीन दर्शन कौन है? सबसे प्राचीन दर्शन की बात करें तो सबसे प्राचीन दर्शन जो है ये सांख्य दर्शन है। सांख्य दर्शन ऑप्शन सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। बुद्ध का प्रथम प्रवचन कहलाता है। बुद्ध का प्रथम प्रवचन जो है ये धर्म चक्र प्रवर्तन कहलाता है। धर्म चक्र प्रवर्तन ऑप्शन ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न है, वैदिक सभ्यता का कार्यकाल क्या है? वैदिक सभ्यता का कार्यकाल की बात करें तो इसका कार्यकाल जो है ये 1500 से 600 ईसा पूर्व है। 1500 से 600 ईसा पूर्व ऑप्शन बी इसका राइट आंसर हो जाएगा, जो कि वैदिक सभ्यता का कार्यकाल है। ऋग्वैदिक काल में आजीवन अविवाहित रहने वाली महिला को क्या कहा जाता था? ऋग्वैदिक काल में आजीवन अविवाहित रहने वाली महिला को जो है अमाजू कहा जाता था। अमाजू ऑप्शन बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न है, सिंधु सभ्यता की लिपि किस प्रकार की थी? सिंधु सभ्यता की लिपि जो है ये भावचित्रात्मक थी। भावचित्रात्मक ऑप्शन सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न है कि आर्यों का मूल निवास स्थान कहाँ था? आर्यों का मूल निवास स्थान जो है ये मध्य एशिया था। मध्य एशिया ऑप्शन डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न है कि ऋग्वेद में गंगा नदी का उल्लेख हुआ है।
ऋग्वेद में गंगा नदी का उल्लेख की बात करें तो यह जो है एक बार किया गया है। ऋग्वेद में गंगा नदी का उल्लेख एक ही बार किया गया है। गायत्री मंत्र ऋग्वेद के किस मंडल में वर्णित है? गायत्री मंत्र की बात करें तो गायत्री मंत्र का जो वर्णन है वो ऋग्वेद में जो है, ऋग्वेद में इसका वर्णन तीन बार है। तृतीय ऑप्शन सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। गोत्र शब्द की उत्पत्ति कब हुई? गोत्र शब्द की बात करें तो इसकी उत्पत्ति जो है उत्तर वैदिक काल में हुई थी। उत्तर वैदिक काल ऑप्शन से इसका राइट आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न है, ऋग्वैदिक काल की सबसे प्रमुख देवता थे। ऋग्वैदिक काल की सबसे प्रमुख देवता जो कि इंद्र थे। इंद्र ऑप्शन डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। सबसे प्राचीन वेद कौन सा है? सबसे प्राचीन वेद की बात करें तो सबसे प्राचीन वेद जो है ऋग्वेद जो है सबसे प्राचीन वेद है। तो ऋग्वेद ऑप्शन ए इसका राइट आंसर हो जाएगा और यह जो है सबसे प्राचीन वेद है। अगला प्रश्न है कि हड़प्पा से संबंधित स्थल जो कि चन्हुदड़ो है ये कहाँ स्थित है? चन्हुदड़ो की बात करें तो यह जो है हड़प्पा से संबंधित स्थल है और यह जो है सिंध में स्थित है। सिंध ऑप्शन ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। सत्यमेव जयते किस उपनिषद से लिया गया है? सत्यमेव जयते की बात करें तो सत्यमेव जयते जो है ये मुंडकोपनिषद से लिया गया है। उपनिषदों की कुल संख्या कितनी है? उपनिषदों की कुल संख्या की बात करें तो इसकी टोटल संख्या जो है एक सौ आठ है। एक सौ आठ उपनिषदों की टोटल संख्या है। भारत का सबसे बड़ा महाकाव्य कौन है? भारत का सबसे बड़ा महाकाव्य जो कि महाभारत है। अगला प्रश्न है, सिंधु सभ्यता का पतन नगर यानी बंदरगाह था। सिंधु सभ्यता का पतन नगर बंदरगाह की बात करें तो ये जो था लोथल था। अगला प्रश्न है, हड़प्पा सभ्यता की समाज कैसी थी? हड़प्पा सभ्यता की समाज की बात करें तो हड़प्पा सभ्यता की समाज जो थी ये मातृसत्तात्मक थी। मातृसत्तात्मक ऑप्शन इसका राइट आंसर हो जाएगा। आर थर्टी सेवन कब्रिस्तान कहाँ स्थित है? आर थर्टी सेवन कब्रिस्तान की बात करें तो यह जो है हड़प्पा में स्थित है। हड़प्पा ऑप्शन डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। ऋग्वेद में सूक्तों की कुल संख्या कितनी है? ऋग्वेद में सूक्त की कुल संख्या की बात करें तो सूक्तों की कुल संख्या जो है दस सौ अट्ठाईस है। प्रथम विधि निर्माता कौन है? प्रथम विधि निर्माता जो कि मनु है। मनु जो कि प्रथम विधि निर्माता है। गौतम बुद्ध के प्रथम गुरु कौन थे? गौतम बुद्ध के प्रथम गुरु जो थे ये अलार कलाम थे। अलार कलाम ऑप्शन है इसका राइट आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न है कि हड़प्पा के लोग किस धातु से अनभिज्ञ थे? हड़प्पा के लोग की बात करें तो हड़प्पा के लोग जो थे वो लोहा से अनभिज्ञ थे। अगला प्रश्न है, बुद्ध ने प्रथम उपदेश कहाँ दिया था? बुद्ध के द्वारा जो है गौतम बुद्ध के द्वारा प्रथम उपदेश ये सारनाथ में दिया गया था। भारत की प्रथम कानून की पुस्तक कौन है? भारत की प्रथम कानून की पुस्तक जो है मनुस्मृति है। मनुस्मृति ऑप्शन डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। महात्मा बुद्ध का महापरिनिर्वाण कहाँ हुआ था? महात्मा बुद्ध का महापरिनिर्वाण जो है ये कुशीनगर में हुआ था।
अगला प्रश्न है कि महाभारत की फारसी अनुवाद किसने किया था? महाभारत की फारसी अनुवाद जो है ये बदायूनी के द्वारा किया गया था। तो बदायूनी ऑप्शन बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न है कि बौद्ध के त्रिरत्न में शामिल नहीं है। बौद्ध के त्रिरत्न में जो है बुद्ध धम्म संघ शामिल है, परंतु मध्य वर्ग जो है ये शामिल नहीं है। तो ऑप्शन डी इसका राइट आंसर हो जाएगा मध्य वर्ग। बुद्ध ने सर्वाधिक उपदेश कहाँ दिए? बुद्ध के द्वारा जो है सबसे ज़्यादा उपदेश ये श्रावस्ती में दिए गए थे। अगला प्रश्न है कि महावीर ने प्रथम उपदेश कहाँ दिया था? महावीर के द्वारा जो है प्रथम उपदेश ये राजगृह में दिया गया था। भगवान महावीर का प्रथम शिष्य कौन था? भगवान महावीर के प्रथम शिष्य की बात करें तो जमाली जो था ये महावीर का प्रथम शिष्य था। गौतम बुद्ध धर्म की पूजा स्थल कहलाता है, सॉरी यहाँ पे बौद्ध धर्म की पूजा स्थल कहलाता है। बौद्ध धर्म की पूजा स्थल जो कि चैत्य मंडप कहलाते हैं। तो चैत्य मंडप ऑप्शन बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। विश्व शांति स्तूप कहाँ स्थित है? विश्व शांति स्तूप की बात करें तो यह जो है राजगीर में स्थित है। अगला प्रश्न है कि एशिया का ज्योतिपुंज किसे कहा जाता है? एशिया का ज्योतिपुंज की बात करें तो यह जो है गौतम बुद्ध को कहा जाता है। गौतम बुद्ध को एशिया का ज्योतिपुंज कहा जाता है। जैन धर्म के तेईसवें तीर्थंकर कौन थे? जैन धर्म के तेईसवें तीर्थंकर जो कि पार्श्वनाथ थे। महावीर की मृत्यु किस स्थान पर हुई थी? महावीर की मृत्यु जो कि पावापुरी में की गई थी। अगला प्रश्न है, ईसा मसीह को सूली पर किसने चढ़ाया था? ईसा मसीह को सूली पर जो है ये गवर्नर पोंटियस के द्वारा चढ़ाया गया था। तो गवर्नर पोंटियस जो है इनको द्वारा जो है ईसा मसीह को सूली सूली पर चढ़ाया गया था। अगला प्रश्न है, मुद्रा राक्षस नाटक के रचनाकार कौन है? मुद्रा राक्षस नाटक के रचनाकार की बात करें तो इसके रचनाकार जो हैं ये विशाख दत्त हैं। मुद्रा राक्षस जो कि विशाख दत्त इसके रचनाकार हैं। जिंद अवेस्ता किस धर्म के प्रमुख पुस्तक हैं? जिंद अवेस्ता की बात करें तो जिंद अवेस्ता जो है ये फारसी धर्म के प्रमुख पुस्तक है। फारसी धर्म के संस्थापक कौन थे? पारसी धर्म के संस्थापक की बात करें तो पारसी धर्म के संस्थापक जो थे ये जरथुष्ट्र थे। जरथुष्ट्र ऑप्शन सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। कौटिल्य रचित अर्थशास्त्र किससे संबंधित है? अर्थशास्त्र की बात करें तो ये कौटिल्य के द्वारा लिखा गया है और ये जो है अर्थशास्त्र जो कि राजनीति से संबंधित है। अगला प्रश्न है, जैन धर्म के वास्तविक संस्थापक कौन थे? जैन धर्म के वास्तविक संस्थापक जो है ये महावीर थे। अगला प्रश्न है, चंद्रगुप्त मौर्य की मृत्यु कहाँ हुई थी? चंद्रगुप्त मौर्य की मृत्यु की बात करें ये जो है श्रवणबेलगोला में इनकी मृत्यु हुई थी। अगला प्रश्न है, सोलह महाजनपदों की सूची उपलब्ध है। सोलह महाजनपदों की उस सूची की बात करें सोलह महाजनपदों की सूची जो कि अंगुत्तर निकाय में स्थित है। अगला प्रश्न है, गीता का अंग्रेजी में अनुवाद किसने किया था? गीता का अंग्रेजी में अनुवाद जो है ये बिल्किंस के द्वारा किया गया था। तो बिल्किंस ऑप्शन भी इसका राइट आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न है कि मौर्य वंश के संस्थापक कौन था? मौर्य वंश के संस्थापक जो है ये चंद्रगुप्त मौर्य थे। चंद्रगुप्त मौर्य ऑप्शन है इसका राइट आंसर हो जाएगा। भारत का मैकियावेली किसे कहा जाता है? भारत का मैकियावेली जो कि चाणक्य को कहा जाता है। चाणक्य को विष्णुगुप्त भी कहा जाता है। गौतम बुद्ध अपना उपदेश किस भाषा में दिए? गौतम बुद्ध के द्वारा जो है अपना उपदेश ये पाली भाषा में दिया गया था। प्रथम बौद्ध संगीति कहाँ पर की गई थी? प्रथम बौद्ध संगीति जो कि राजगिरी यानी राजगीर में की गई थी। जैन धर्म के त्रिरत्न कौन है? जैन धर्म के त्रिरत्न की बात करें, सम्यक दर्शन, सम्यक ज्ञान और सम्यक आचरण, ये जो है जैन धर्म के त्रिरत्न हैं। यानी ऑप्शन डी उपर्युक्त सभी इसका राइट आंसर हो जाएगा। कल्पसूत्र के लेखक कौन है? कल्पसूत्र के लेखक की बात करें तो कल्पसूत्र के लेखक जो है ये भद्रबाहु हैं। मेगास्थनीज की पुस्तक का नाम क्या है? मेगास्थनीज के पुस्तक के नाम की बात करें इसका नाम जो है इंडिका है। जैन धर्म सभा यानी पाटलिपुत्र के अध्यक्ष थे। जैन धर्म सभा में पाटलिपुत्र के अध्यक्ष की बात करें तो पाटलिपुत्र के अध्यक्ष जो थे ये स्थल स्थूलभद्र थे। स्थूलभद्र ऑप्शन बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न है कि सिकंदर ने भारत पर आक्रमण कब किया था? सिकंदर के द्वारा भारत पर आक्रमण जो है 326 ईसा पूर्व किया गया था। मौर्य वंश की प्रचलित मुद्रा कौन थी? मौर्य वंश की प्रचलित मुद्रा जो कि पन्न थी। पन्न ऑप्शन डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। आजीवक संप्रदाय के प्रवर्तक कौन थे? आजीवक संप्रदाय के प्रवर्तक जो थे ये मख मखली गोसाल थे। मखली गोसाल ऑप्शन डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न है कि दूसरी जैन सभा का आयोजन कहाँ किया गया था? दूसरी जैन सभा का आयोजन जो है ये वल्लभी में किया गया था। वल्लभी ऑप्शन ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न है कि चाणक्य का क्या अन्य नाम था? चाणक्य की बात करें तो चाणक्य का अन्य नाम जो था, चाणक्य का अन्य नाम विशाखदत्त, विष्णुगुप्त और कौटिल्य। सॉरी, यहाँ पे बात करें चाणक्य का अन्य नाम तो विशाखदत्त नहीं था, यहाँ पे था विष्णुगुप्त और कौटिल्य, यानी ऑप्शन डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। चाणक्य को जो है विष्णुगुप्त या फिर कौटिल्य, ये तीनों नाम से जाना जाता था। तो ऑप्शन डी इसका राइट आंसर हो जाएगा, बी और सी दो, दोनों। सिकंदर के समकालीन था। सिकंदर की बात करें तो सिकंदर के समकालीन जो था ये घनानंद था। घनानंद ऑप्शन डी इसका राइट आंसर हो जाएगा।
अगला प्रश्न है, हर्यक वंश के संस्थापक किसे माना जाता है? हर्यक वंश के संस्थापक, इसके संस्थापक जो है, हर्यक वंश के संस्थापक जो कि बिंबिसार को माना जाता है। अगला प्रश्न है, नंद वंश के अंतिम शासक कौन था? नंद वंश के अंतिम शासक जो कि घनानंद थे। तो घनानंद ऑप्शन सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न है कि जैन धर्म में ब्रह्मचर्य को किसने जोड़ा था? जैन धर्म में ब्रह्मचर्य जो है, ये ब्रह्मचर्य को जो है महावीर के द्वारा जोड़ा गया था। महावीर का बचपन का नाम क्या था? महावीर का बचपन का नाम जो कि वर्धमान था। अगला प्रश्न है कि उज्जैन का प्राचीन नाम क्या था? उज्जैन के प्राचीन नाम की बात करें तो उज्जैन का प्राचीन नाम जो था ये अवंतिका था। अगला प्रश्न है कि पाटलिपुत्र नगर की स्थापना किसने किया था? पाटलिपुत्र नगर की स्थापना जो है उदयन के द्वारा किया गया था। एकराट की उपाधि किसने धारण किया था? एकराट की बात करें तो एकराट की उपाधि जो है ये महापद्मनंद के द्वारा जो है धारण किया गया था। भारत पर सर्वप्रथम आक्रमण किसने किया था? भारत पर सर्वप्रथम आक्रमण जो है डेरियस प्रथम के द्वारा किया गया था। डेरियस प्रथम ऑप्शन इसका राइट आंसर हो जाएगा। हिजरी संवत कब प्रारंभ हुआ था? हिजरी संवत की बात करें तो यह जो है 622 ईस्वी में प्रारंभ हुआ था। सिकंदर के गुरु कौन थे? सिकंदर के गुरु सिकंदर के गुरु जो कि अरस्तु थे। अरस्तु जो कि सिकंदर के गुरु थे। बुद्ध के पूर्व जन्म का आधारित कथा है। बुद्ध के पूर्व जन्म पर आधारित कथा, इस पे जो आधारित कथा है ये जातक है, जो कि जातक बुद्ध के पूर्व जन्म पर आधारित कथा है। अंग अंग महाजनपद की राजधानी कहाँ थी? अंग महाजनपद की बात करें तो अंग महाजनपद की राजधानी जो थी चंपा थी और टोटल जो है सोलह महाजनपद हुए थे। अगला प्रश्न है, प्रथम बौद्ध संगीति का अध्यक्ष किसने किया था? प्रथम बौद्ध संगीति की अध्यक्षता जो है इसकी अध्यक्षता महाकश्यप के द्वारा किया गया था। मगध का प्रथम राजधानी कहाँ थी? मगध का प्रथम राजधानी, मगध का प्रथम राजधानी जो थी ये राजगिरी या फिर गिरिव्रज गिरिव्रज या फिर राजगिरी मगध की प्रथम राजधानी थी। अगला प्रश्न है, त्रिपिटक धर्म ग्रंथ है। त्रिपिटक धर्म ग्रंथ की बात करें तो बौद्धों को का जो है ये त्रिपिटक धर्म ग्रंथ है। अष्टाध्याय किसकी प्रसिद्ध कृति है? अष्टाध्याय की बात करें तो अष्टाध्याय जो है ये पाणिनि की प्रसिद्ध कृति है। पाणिनि ऑप्शन सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न है, अगला प्रश्न है कि विस्तस्ता यानी हाइडेस्टिपीज हाइडेस्पीज का युद्ध किसके बीच हुआ? हाइडेस्पीज का युद्ध जो है ये सिकंदर और पोरस के बीच हुआ था। तो ऑप्शन है इसका राइट आंसर हो जाएगा सिकंदर और पोरस। इसको जो है वितस्ता का युद्ध भी कहा जाता है।
तो फ्रेंड, हमने जो है सारे प्रश्न को आज के सेट में सेट नंबर 11 को करा दिया है और आगे के प्रश्न को हम लोग अगले वीडियो में कवर करेंगे। फ्रेंड, अगर आपको वीडियो अच्छी लगी तो आप लोग वीडियो में लाइक कर देंगे और चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो चैनल को भी सब्सक्राइब कर देंगे। साथ ही अपने दोस्तों के साथ भी एक शेयर जरूर कीजिएगा। तो चलिए फ्रेंड, आज की वीडियो में इतना ही। अब हम लोग अगले वीडियो में मिलेंगे। आज के लिए इतना ही। जय हिंद।